हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel technical with SAS में। दोस्तों हम फिर से हाजिर हैं आप लोगों के लिए शानदार थ्योरी की एमसीक्यू क्लास के साथ, जो कि cits entrance exam के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। ये क्लास दोस्तों Fitter Turner Machinist वालों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये क्लास उन्हीं लोगों के लिए है, बाकी और सभी लोगों के लिए जो है दोस्तों हम डेली को जो है मैथ और रीजनिंग की क्लास प्रोवाइड करते हैं, लेकिन जो है थ्योरी की क्लास हम जो है Fitter Turner Machinist वालों के लिए ही चला रहे हैं। और चलिए दोस्तों आज की इस क्लास को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जो लोग भैया नए जुड़ रहे हैं, cits entrance exam की तैयारी करना है अगर उन्हें, तो ज़रूर अपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वो किसी भी ट्रेड से हो, चाहे fitter, turner, machinist, electrician, COPA, CSA, कोई भी ट्रेड हो आपकी, जो है आप जो है ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस चैनल के द्वारा आपको जो है पूरी प्रिपरेशन कराई जा रही है, टेक्निकल, नॉन टेक्निकल और जो भी इंफॉर्मेशन होती है cits से रिलेटेड आपको जो है जानकारी उसकी दी जाती है। तो चलिए दोस्तों आज के पहले क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले भैया चैनल को जो है नए लोग जो हैं वो ज़रूर आज, आज जो है, जो क्लास है इसको जो है पूरा आखिरी तक वॉच करेंगे तो उनको जो है पूरी चीज़ें समझ में आएंगी। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि निम्न में से किस धातु का प्रयोग चीजल, पंच, स्क्रैपर, रेती व फोर्जिंग टूल बनाने के लिए किया जाता है। क्वेश्चन कह रहा है कि किस धातु का प्रयोग चीजल, स्क्रैपर, रेती व फोर्जिंग टूल बनाने के लिए किया जाता है। Low carbon steel, medium carbon steel, high carbon steel, high speed steel. तो दोस्तों ओ चीजल, पंच, स्क्रैपर और रेती आदि टूल को बनाने के लिए हम लोग हाई कार्बन स्टील मतलब हाई कार्बन स्टील जो है धातु का उपयोग करते हैं। हाई कार्बन स्टील को हम जो है शॉर्ट में लिखते हैं H C S, high carbon steel. तो हाई कार्बन स्टील का उपयोग किया जाता है। तो आपका राइट आंसर सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कोल्ड चीजल में कार्बन की प्रतिशत मात्रा होती है। तो कोल्ड चीजल जो होता है उसमें कार्बन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? एक से दो परसेंट, एक से एक से one point two percent, zero point eight से zero point nine percent, one point two से वन पॉइंट फाइव परसेंट या जीरो पॉइंट टू से जीरो पॉइंट थ्री परसेंट। तो दोस्तों जो कोल्ड चीजल होता है उसमें कार्बन की जो परसेंटेज होती है वो वन परसेंट से वन पॉइंट टू परसेंट होती है। तो आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। क्या होती है आपके कोल्ड चीजल में कार्बन की प्रतिशत मात्रा जो है वन से वन पॉइंट टू परसेंट। तो आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। <clears throat> बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका? अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि कॉपर का गलनांक निम्न में से कितना होता है। तो आपको बताना है कॉपर का जो हमारा गलनांक होता है वो कितना होता है। कॉपर को दोस्तों हम सी यू से लिखते हैं, इस, इसका रंग लाल होता है दोस्तों, ये भी एग्जाम में आपको पूछा जाता है। तो इसका बताना गलनांक कितना होता है, छः सौ अड़तालीस डिग्री सेंटीग्रेड, सात सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड, एक हज़ार तिरासी डिग्री सेंटीग्रेड या फिर नौ नौ सौ जो नौ सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड। तो दोस्तों जो कॉपर होता है उसका गलनांक दोस्तों एक हज़ार तिरासी डिग्री सेंटीग्रेड होता है। आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से कह रहा है निम्न में से हाई प्रिक्टाइड स्टील में कार्बन की मात्रा होती है। तो बताना हाई प्रिक्टाइड स्टील में जो है कार्बन की मात्रा कितनी होती है। तो बात करें यहाँ पर 0.8% से कम, 0.8% या 0.8% से अधिक, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों बात करें हाई प्रिक्टाइड स्टील की, तो जो आपका हाई प्रिक्टाइड स्टील होता है दोस्तों उसमें कार्बन की जो परसेंटेज होती है या मात्रा होती है वो 0.8% से अधिक होती है। तो आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि फाइल की वांछनीय हार्डनेस होती है। तो जो फाइल होती है उसकी हार्डनेस कितनी होती है? तो आपको बताना है फाइल की हार्डनेस कितनी, हार्डनेस कितनी होती है। चौवन एच आर सी, चालीस एच आर सी, पचास एच आर सी और साठ एच आर सी। दोस्तों यहाँ पर एच आर सी का मतलब है हार्डनेस की जो वैल्यू होती है वो ज्ञात करने के एक प्रकार से यूनिट के लिए, जैसे कि हमारा किलोमीटर ये सब होता है, लेकिन एक प्रकार से हार्डनेस की जो है इकाई है एच आर सी। ठीक है दोस्तों, तो आपका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? फाइल की वांछनीय हार्डनेस कितनी होती है? तो आपके फाइल की जो वांछनीय हार्डनेस होती है दोस्तों वो होती है साठ एच आर सी। कितनी होती है? साठ एच आर सी। आपका राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि रेल की पटरी निम्न में से किस धातु की बनी होती है? तो आपको बताना है कि रेल की जो पटरी होती है किस धातु की बनी होती है? Manganese steel, chromium steel, high carbon steel, mild steel. तो दोस्तों जो रेल की पटरी होती है वो आपके मैग्नीज स्टील की बनी होती है। किसकी बनी होती है? मैग्नीज स्टील की। तो आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा, मैग्नीज स्टील। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निकिल का गलनांक होता है। तो आपको बताना है दोस्तों जो आपका निकिल होता है उसका गलनांक आपका कितना होता है। तो निकिल का गलनांक आप लोग बताइए कितना होता है। तो दोस्तों आपका निकिल का गलनांक जो होता है दोस्तों कितना होता है? तेरह सौ अस्सी, सॉरी दोस्तों तेरह सौ अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड, सत्रह सौ बीस डिग्री सेंटीग्रेड, चौदह सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड या सोलह सौ डिग्री सेंटीग्रेड। तो दोस्तों जो आपका निकिल का गलनांक होता है वो आपका होता है तेरह सौ, सॉरी दोस्तों एक सेकेंड, शायद आपका निकिल का जो गलनांक होता है वो होता है आपका चौदह सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड। थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है दोस्तों, कितना होता है? चौदह सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड आपका निकिल का जो है गलनांक होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों? अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका, अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि क्रोमियम, क्रोमियम का गलनांक बिंदु होता है। तो क्रोमियम का गलनांक बिंदु कितना होता है? आप लोग को बताना है कि क्रोमियम का गलनांक कितना होता है। तो आपका जो क्रोमियम का गलनांक होता है दोस्तों वो कितना होता है? चौदह सौ पैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड, तैंतीस सौ अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड, चौदह सौ अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड या तेरह सौ अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड। तो दोस्तों जो आपका क्रोमियम होता है, क्रोमियम को सी आर से लिखा जाता है, इसका जो गलनांक होता है दोस्तों वो तेरह सौ अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड होता है। दोस्तों गलनांक से एक नए क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आते हैं, तो आपको जो ये क्वेश्चन करा रहे हैं बहुत ध्यान से पढ़िए और बहुत ध्यान से इसमें जो है आप लोग, अ, आंसर इसको लगाइएगा और इसको ज़रूर याद करके जाइएगा।
तो यहाँ पर देखिए ऊपर जो था, ऊपर था आपका निकिल का गलनांक पूछा था, तो निकिल का गलनांक 1450 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और यहाँ पर अगला पूछ रहा है, निकिल के बाद में पूछ रहा है आपका जो है क्रोमियम का गलनांक बिंदु कितना होता है, तो क्रोमियम का गलनांक बिंदु आपका 1380 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो राइट आंसर डी होगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, टंगस्टन का गलनांक दोस्तों कितना होता है? टंगस्टन का गलनांक होता है, यही पूछ रहा है, 1380 डिग्री सेंटीग्रेड, 3380 डिग्री सेंटीग्रेड, 1445 डिग्री सेंटीग्रेड, 1450 डिग्री सेंटीग्रेड। तो दोस्तों यहाँ पर आपको दिया ही गया है टंगस्टन का जो गलनांक होता है, टंगस्टन एक बहुत हार्ड मटेरियल होता है, तो उसका गलनांक जो है दोस्तों सबसे ज़्यादा होता है इन चारों में से, तो 3380 डिग्री सेंटीग्रेड। तो टंगस्टन का गलनांक कितना होगा, 3380 degree centigrade. Right answer B हो जाएगा। बात करें 1380 तो आपका क्रोमियम का होता है और 1450 डिग्री सेंटीग्रेड आपका दोस्तों होता है आपका जो है निकिल का। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि वैनेडियम का गलनांक होता है, तो जो वैनेडियम होता है उसका गलनांक कितना होता है, 1320 डिग्री सेंटीग्रेड, 1450 डिग्री सेंटीग्रेड, 1380 डिग्री सेंटीग्रेड, चौदह सौ पच-, चौदह सौ पैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड। तो दोस्तों जो आपका वैनेडियम होता है उसका गलनांक होता है तेरह सौ, सत्रह सौ, सॉरी दोस्तों सत्रह सौ बीस डिग्री सेंटीग्रेड। कितना होता है, 1720 डिग्री सेंटीग्रेड। आपका राइट आंसर दोस्तों ए हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मैग्नीज का गलनांक होता है, तो दोस्तों आपका जो मैग्नीज होता है उसका गलनांक कितना होता है, 1720 डिग्री सेंटीग्रेड, 1380 डिग्री सेंटीग्रेड, 1450 डिग्री सेंटीग्रेड या 1445 डिग्री सेंटीग्रेड। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बताइए, मैग्नीज का गलनांक कितना होता है। तो दोस्तों आपका मैग्नीज गल, का गलनांक जो होता है दोस्तों वो होता है 1445 डिग्री सेंटीग्रेड। कितना होता है, 1445 डिग्री सेंटीग्रेड। तो आपको मैग्नीज किससे लिखा जाता है, एम एन से। मैग्नीज का प्रतीक क्या होता है, एम एन। तो दोस्तों ये रहा आपका राइट आंसर इसका क्या, 1445 डिग्री सेंटीग्रेड। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कोबाल्ट का गलनांक होता है, तो जो आपका कोबाल्ट होता है उसका गलनांक कितना होता है आपको बताना है, 1320 डिग्री सेंटीग्रेड, 1450 डिग्री सेंटीग्रेड, 1480 डिग्री सेंटीग्रेड, 3400 डिग्री सेंटीग्रेड। तो दोस्तों बात करें आपके कोबाल्ट के गलनांक की, तो जो आपका कोबाल्ट का गलनांक होता है वो होता है आपका 1480 डिग्री सेंटीग्रेड। आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कार्बन का मेल्टिंग पॉइंट होता है, तो जो आपका कार्बन होता है उसका मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, वही मेल्टिंग पॉइंट मतलब गलन बिंदु 3300 डिग्री सेंटीग्रेड, 3200 डिग्री सेंटीग्रेड, 3400 डिग्री सेंटीग्रेड या फिर 3500 डिग्री सेंटीग्रेड। तो दोस्तों जो आपका कार्बन होता है, कार्बन का प्रतीक सी होता है, इसका जो है मेल्टिंग पॉइंट 3500 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। आपका राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, डायमंड का गलनांक होता है? तो जो आपका डायमंड होता है, हीरा जिसे बोलते हैं, उसका गलनांक क्या होगा? 3500 डिग्री सेंटीग्रेड, 3550 डिग्री सेंटीग्रेड, 3400 डिग्री सेंटीग्रेड, 3300 डिग्री सेंटीग्रेड। दोस्तों जो डायमंड होता है उसका गलनांक होता है आपका बी, आपका राइट आंसर हो जाएगा 3350 डिग्री सेंटीग्रेड। और आपका कार्बन का 3500 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, तो लेकिन आपका जो है हीरे का या डायमंड का गलनांक 3550 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि पेट्रोलियम गैस सिलेंडर व पेट्रोल सिलेंडर टैंकर बनाए जाते हैं। पेट्रोलियम गैस या सिलेंडर व पेट्रोल सिलेंडर टैंकर बनाए जाते हैं माइल्ड स्टील के, हाई कार्बन स्टील के, एलॉय स्टील के, मीडियम कार्बन स्टील के। तो दोस्तों पेट्रोलियम गैस सिलेंडर व पेट्रोल सिलेंडर आपके जो है एलॉय स्टील के बनाए जाते हैं। तो आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों कि सॉलिड मिलिंग कटर निम्न में से किस धातु के बनाए जाते हैं? तो जो आपका सॉलिड मिलिंग कटर होता है वो किस धातु का बनाया जाता है? Nickel steel, cobalt steel, high carbon steel, high speed steel. तो दोस्तों जो आपका मिलिंग कटर होता है या वो जिस धातु का बनाया जाता है उस धातु को बोलते हैं हाई स्पीड स्टील। किसका बनाया जा-, हाई स्पीड स्टील का बनाया जाता है। इसमें हाई कार्बन स्टील का तो नहीं होता है क्योंकि सॉलिड मिलिंग कटर कटिंग का काम करता है, तो किसका बनाया जाता है? हाई स्पीड स्टील का। तो आपका राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। गलती से हाई कार्बन स्टील मत लगा दीजिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों कि ट्विस्ट ड्रिल की धातु होती है। तो ट्विस्ट ड्रिल किसके बना होता है? कोबाल्ट स्टील से, वेनेडियम स्टील से, हाई हाई स्पीड स्टील से, हाई कार्बन स्टील से। तो दोस्तों जो ट्विस्ट ड्रिल होता है ये भी वर्क कटिंग परफॉर्म करता है। तो दोस्तों ये भी स्पीड में चलता है, तो इसका भी मटेरियल क्या होगा? हाई स्पीड स्टील होगा। ट्विस्ट ड्रिल का मटेरियल क्या होगा? धातु क्या होगी? High speed steel. आपका राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों आज का आखिरी क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किस तत्व द्वारा स्टील को फोर्जिंग प्रभावित कर होती है। दोस्तों यहाँ पर थोड़ा गलत हुआ है, यहाँ पर आंसर क्वेश्चन में थोड़ा यहाँ पर पूरा आया नहीं है। इसमें क्वेश्चन ये कह रहा है निम्न में से किस तत्व द्वारा स्टील की, स्टील की यहाँ पर की होना चाहिए, स्टील की फोर्जिंग प्रभावित होती है। तो किसके द्वारा प्रभावित होती है? कार्बन, सिलिकॉन, मैग्नीज, नाइट्रोजन। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कर देंगे। ये आपका होमवर्क रहा दोस्तों आज का, और इसका आंसर जरूर सभी लोग करेंगे। हम देखेंगे आप लोग क्या आंसर करते हैं। जिसका सही होगा उसे हम हार्ट और एक थंब लाइक देंगे, और जिसका गलत होगा उसको मैं आंसर जो है सही बताऊंगा। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों ऐसी वीडियो हम डेली ले आ रहे हैं Fitter Turner Machinist वालों के लिए। तो भैया जो बच्चे नए नए जुड़े हैं जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें, डेली क्लास उनकी होती है। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।